हम देखते हैं किस तरह से एक calculator की app हम visual basic.net में design देखते हैं यह उसका एक module है जिसमें हमने एक form बनाया है और form की property पे क्या लिखा है text पे calculator form का नाम है form1 यह हमने एक level बनाया है जिसकी हमने नाम रखा है level display और उसकी auto resize property को false किया है background color को change किया है और border को fix 3D पे रखा है जिस वज़ा से यह सर दर आ रहा है इसकी text property में हमने लिखा है zero point और जो इसकी text alignment है उसको हमने रखा है middle right ताकि यह right side पे zero नदर आगर center करेंगे तो यह से नदर आएगा यहीं कि data right side से शुरू हो जाए ठीक है उसके बाद हम आ गए यह क्या चीज़ बनाई है यह अपने कमांड बटन बनाया है तो कमांड बटन कैसे बनते हैं सबसे पहले आप जाएंगे यह बटन लेंगे उस बटन का एक री size करेंगे और यहां पर आपने जो बटन बनाने है वो तक्रीबन इस तरह से बनाने हैं एक दो थीन चार पांच छे वाला वन तो थ्री फोर फाइव सिक सेवन एट नाइन इसके एक बनाने के बाद कपेस्ट करते जाएंगे उपर देने हैं तक्रीबन वन त्टीबन वाले बटन का नाम आपने रखना है सबसे नीचे वाले बटन का नाम रखना है बटन प्लस माइनस और इसकी टेक्स प्रपर्टी को देख लेते हैं दूसरी प्रपर्टी का नाम रखना है बटन जीरो बटन डॉटन बटन बटन इक्वल बटन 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 त्री बटन फोर बटन 5 बटन 6 5 6 बटन माइनस प्लस माइनस बटन इसके नाम रखने है, ठीक है, उसके बाद इनकी text property भी क्या क्या लिखना है, सबसे पहले इसकी text property plus और slash minus कसाइण, इसकी text property पर zero कसाइण, इसकी dot कसाइण, इसके equal कसाइण, इसके 1, 2, 3, plus, 4, 5, 6, minus, 7, 8, 9, black, x कसाइण, percent, c, a, मैंने लगा या, greater than, minus, minus लिख दिया है, और इ यह आपने इसका डिजाइन करना है ठीक है फिर हम इसके पर करेंगे कोण